हेलो एवरीवन, नमस्कार। हिंदी कक्षा में आप सबका स्वागत है। बच्चों, पिछले कक्षा में हमने बड़े आ की मात्रा को जोड़कर शब्दों को पढ़ना सीखा था, है ना बच्चों? आज की कक्षा में हम सीखने जा रहे हैं छोटी ई की मात्रा को जोड़कर शब्दों को पढ़ना। तो बच्चों, आज का हमारा विषय है पाठ तीन, ई। ई की मात्रा। आज का हमारा विषय क्या है बच्चों? पाठ तीन, ई की मात्रा। बच्चों, यह स्वराक्षर का तीसरा अक्षर है जिसका नाम है ई। यह शॉर्ट वोवल है जिसे हम छोटी ई कहते हैं। हम क्या कहते हैं इसे? छोटी ई। और ये है छोटी ई की मात्रा। बच्चों, वर्णों में यही एक ऐसा वर्ण है जिसकी मात्रा हमेशा अक्षर के आगे लगती है, जैसे कि क जमा छोटी ई बराबर की। ये देखिए बच्चों, छोटी ई की मात्रा। हमें छोटी ई की मात्रा को शॉर्ट करके बोलना पड़ता है क्योंकि यह शॉर्ट वोवल है। ठीक है बच्चों, इसका उच्चारण कैसे होता है? कि। दोबारा सुनिए कि। तो बच्चों, आज का हमारा विषय क्या है? पाठ तीन, छोटी ई की मात्रा। बच्चों, यहाँ पर कुछ शब्द और चित्र है, हम सबसे पहले उनका अभ्यास करेंगे। बच्चों, यहाँ पर देखिएगा, जैसे कि मैंने आपको बताया था, छोटी ई की मात्रा हमेशा अक्षर से पहले लगती है। तो बच्चों, शुरू करें हम पाठ को। क जमा छोटी ई की जमा सा की स जमा बड़ा आ की सा जमा ना की सा ना की सा ना बराबर किसान। क्या है बच्चों ये? किसान। देखिए यहाँ पर ई की मात्रा अक्षर से पहले लगी है, है ना? यह छोटी ई की मात्रा है बच्चों, ये हमेशा अक्षर से पहले लगती है, ध्यान में रखिएगा। बच्चों, किसान का मतलब होता है फार्मर। देखिए यहाँ पर चित्र में।
किसान का चित्र है। हम किसान को क्या कहते हैं? फार्मर। अगला शब्द है हमारा क जमा छोटी ई की जमा ता की त जमा बड़े आ की मात्रा ता की ता जमा बा की ता ब बराबर किताब। किताब। किताब का मतलब होता है बुक, जिसे हम पुस्तक भी कहते हैं। ठीक है बच्चों, अब आगे बच्चों हमारा अगला शब्द है च जमा छोटी ई ची जमा ड जमा छोटी ई डी ची ढी जमा या जमा बड़े आ की मात्रा या ची डी या। बच्चों यहाँ पर ध्यान दीजिए, हमने बिल्कुल भी लंबा करके नहीं बोला। च जमा छोटी ई ची, ड जमा छोटी ई डी, ची डी य जमा बड़ा आ या, ची डी या, ची डी या, चिड़िया। चिड़िया माने बर्ड। चित्र में देखिए, यह चिड़िया है। एक क्या है बच्चों? चिड़िया, जिसे हम बर्ड कहते हैं। हमारा अगला शब्द है ह जमा छोटी ई ही, ह जमा छोटी ई ही जमा रा, ही रा जमा ना, ही र ना, ही र ना बराबर ही र ना, हिरन। हिरन, हिरन का मतलब होता है डीर। क्या होता है बच्चों? डीर। है ना हमारी डीर खूबसूरत? देखिए ये कितनी सुंदर है। यह क्या है? यह हिरन है। ठीक है बच्चों, एक बार रिवाइज करें। च जमा छोटी ई ची, ड जमा छोटी ई डी, य जमा बड़ा आ या, ची ढी या, चिड़िया। चिड़िया मीन्स बर्ड। ह जमा छोटी ई ही जमा रा, ही र जमा ना, ही र ना, ही र ना, हिरन। हिरन मीन्स डीर। अब आगे।
बच्चों, यहाँ पर हिंदी शब्दों के साथ अंग्रेज़ी अर्थ भी है बच्चों, अभी हम इनका अभ्यास करेंगे। दा जमा छोटी ई दी, ना, दिन। दिन का मतलब होता है डे। बा जमा छोटी ई बी ना, बिन। बिन मीन्स विदाउट। का जमा पा जमा छोटी ई पी, क पी क पी, कपी। कपी मीन्स मंकी। छ जमा वा जमा छोटी ई छवि। छ जमा वा जमा छोटी ई छवि। छवि मीन्स रेप्यूटेशन और इमेज। का जमा छोटी ई रा ना, का जमा छोटी ई रा ना, किरण। किरण मीन्स रे। हा जमा छोटी ई ही रा ना, ही र ना, हिरन। हिरन मीन्स डीर। खा टा जमा छोटी ई थी य जमा बड़ा आ ख टी या, खटिया। खटिया मीन्स कॉट। घ टा जमा छोटी ई घटी य जमा बड़ा आ या, घ टी या, घ टी या, घटिया। घटिया मीन्स रबिश। अ ध जमा छोटी ई अधि क जमा बड़ा आ का रा, अ ध जमा छोटी ई अधि क जमा बड़ा आ का र, अधिकार। अधिकार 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 मीन्स राइट। श न जमा छोटी ई शनि, व जमा बड़ा आ वा श नी वा र, श नी वा र, शनिवार। शनिवार शनिवार मीन्स सैटरडे।
एक और बार दोहराएँ। द जमा छोटी ई दी ना दिन दिन मीन्स डे। बा जमा छोटी ई बी ना बिन बिन मीन्स विदाउट। का पा जमा छोटी ई पी कपी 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 मीन्स मंकी। छ वा जमा छोटी ई वी छवि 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 मीन्स रेपुटेशन। क जमा छोटी ई र न किरण किरण मीन्स रे। हा जमा छोटी ई ही रा ना हिरन हिरन मीन्स डीर। ख टा जमा छोटी ई खटी या जमा बड़ा आ खटिया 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 मीन्स कॉट। घ टा जमा छोटी ई घटी या जमा बड़ा आ घटिया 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 मीन्स रबिश। आ ध जमा छोटी ई अधि का जमा बड़ा आ अधिकार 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 मीन्स राइट। शा ना जमा छोटी ई शनि व जमा बड़ा आ वा र श नी वा र शनिवार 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 मीन्स सैटरडे। अब आगे बच्चों, यहाँ पर एक छोटा सा पाठ है। अभी हम छोटी ई की मात्रा को जोड़कर पाठ को पढ़ेंगे। पाठ को पढ़ने से पहले बच्चों यहाँ पर आप ध्यान दीजिए, रेड कलर की जो मात्राएँ यहाँ पर दी गई है वह है छोटी ई की मात्रा। जैसे कि हमने आपको बताया था, वर्णमाला में एक यही एक ऐसा अक्षर है जिसकी मात्रा हमेशा अक्षर से पहले लगती है। यहाँ पर आप ठीक प्रकार से देख सकते हैं, जो रेड कलर की मात्रा है वह है छोटी ई की मात्रा, वह हमेशा अक्षर से पहले लगती है। देखिए सभी व्यंजनों के आगे रेड कलर की मात्रा आप देख सकते हैं। और बच्चों, छोटी ई की मात्रा के साथ आपको बड़े आ की मात्रा भी यहाँ पर आप देख सकते हैं। बड़े आ की मात्रा है ना बच्चों?
बच्चों, छोटी ई की मात्रा के साथ आप बड़े आ की मात्रा को भी इस पाठ में आप देख सकते हैं, क्योंकि हमने बड़े आ की मात्रा को जोड़कर शब्द बनाना और पाठ को पढ़ना पिछली कक्षा में सीखा था, है ना बच्चों? आज हम सीखने जा रहे हैं छोटी ई की मात्रा को जोड़कर पाठ को पढ़ना। शुरू करें बच्चों अभी। द जमा छोटी ई दी ना दिन, ना जमा छोटी ई नी का ला निकल, अ जमा बड़ा आ या जमा बड़ा आ आया, दिन निकल आया। का जमा छोटी ई की रा ना किरण, आ ब अब। बच्चों यहाँ पर देखिए, यहाँ पर ना तो ई की मात्रा है ना ही अ की मात्रा, यहाँ पर सिर्फ हम छोटे आ की ध्वनि को सुन सकते हैं, जैसे अ ब अब। यहाँ पर कोई मात्रा नहीं है, है ना बच्चों? जा जमा बड़ा आ जा ग जाग, किरण अब जाग। चा जमा बड़ा आ चा द र चादर, चादर मीन्स ब्लैंकेट। त क जमा छोटी ई तकी, य जमा बड़ा आ या त की या तकिया, र ख रख। बच्चों यहाँ पर भी कोई मात्रा नहीं है, हमने इसको नॉर्मली बोला है ना बच्चों। रा ख रख, चादर तकिया रख। ख टा जमा छोटी ई की मात्रा खटी, या जमा बड़े आ की मात्रा या ख टी या खटिया। उ ठ जमा बड़े आ की मात्रा उठा, चादर तकिया रख, खटिया उठा। खटिया मीन्स कॉट बच्चों, ठीक है। चादर मीन्स ब्लैंकेट, तकिया मीन्स पिलो, खटिया मीन्स कॉट, सीओटी कॉट, जिस पर हम सोते हैं। माँ जमा बड़े आ की मात्रा माँ, ला जमा छोटी ई की मात्रा माँ, ली श, मा ली श, मालिश। मालिश, मालिश मीन्स मसाज बच्चों, ठीक है। का रा कर, मालिश कर।
फा जमा छोटे ई की मात्रा फ़ी र, फिर न, ह जमा बड़े आ की मात्रा न हा, फिर नहा। नहा मीन्स बात बच्चों, स्नान करना, ठीक है? न जमा छोटे ई की मात्रा नी, ता जमा छोटे ई की मात्रा ती, नी, ती, ना, नितिन। जा, ता जमा छोटे ई की मात्रा ती, ना, ज, ती, ना, जतीन। का जमा छोटे ई की मात्रा की, श, ना, की, श, ना, किशन। वा वा का मतलब और होता है बच्चों, जिसे हम ए एन डी एंड कहते हैं। बा जमा छोटे ई की मात्रा बी, शा, ना, बी, श, ना, बिशन। अ बड़े आ की मात्रा आ, गा, ये, गए, आ गए, आ गए। नितिन, जतिन, किशन व बिशन आ गए। ना जमा छोटे ई की मात्रा नी, त जमा छोटे ई की मात्रा ती, नी, ती, ना, नितिन। स जमा छोटे ई की मात्रा सी, त जमा बड़े आ की मात्रा ता, र, सितार। सितार। बच्चों, यह भारतीय म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट है बच्चों, जिसे अंग्रेजी में हम इंडियन म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट कहते हैं, जिसका नाम है सितार। ये बहुत पुराना इंस्ट्रूमेंट है बच्चों, ठीक है। स जमा छोटे ई की मात्रा सी, त जमा बड़े आ की मात्रा त, सी, ता, रा, सितार। ला बड़े आ की मात्रा ल, य बड़े आ की मात्रा या, ला, या, लाया। नितिन सितार लाया। का जमा छोटे ई की मात्रा की, श, ना, किशन। गा छोटे ई की मात्रा गी, ट बड़े आ की मात्रा गिटार, गिटार, गिटार। ला बड़े आ की मात्रा ला, य बड़े आ की मात्रा या, लाया। किशन गिटार लाया।
सा, ब, सब, मा जमा छोटे ई की मात्रा मी, ल, क, र मिलकर भ, ज, न, भजन। भजन मीन्स हिम बच्चों, ठीक है, जिसे हम प्रार्थना कहते हैं। गा जमा बड़े आ की मात्रा गा। गा का मतलब होता है सिंग। किशन गिटार लाया। सब मिलकर भजन गा। ता, ब, तब तब मीन्स then. फा जमा छोटे ई की मात्रा फ़ी, र, फिर ख जमा बड़े आ की मात्रा ख, ना जमा बड़े आ की मात्रा ना, खा, ना खा, ना, खाना, खा, ख जमा बड़े आ की मात्रा खा खा मीन्स ईट, खाना मीन्स मील्स, ईट मील्स, खाना खा, ईट मील्स। न जमा छोटे ई की मात्रा नी, त जमा छोटे ई की मात्रा ती, ना, नी, ती, ना, नितिन, अब अब। का जमा छोटे ई की मात्रा की, त जमा बड़े आ की मात्रा ता, ब, की, ता, ब, किताब, ल बड़े आ की मात्रा ला। नितिन, अब, किताब, ला। किताब का मतलब बुक होता है, ला का मतलब ब्रिंग होता है, B R I N G bring. का व जमा छोटे ई की मात्रा क, वी, त जमा बड़े आ की मात्रा ता, क, वी, ता, कविता, प, ढ, पढ़। पढ़ मीन्स रीड बच्चों, कविता मीन्स पोएट्री। दा जमा छोटे ई की मात्रा दी, न, दिन, न जमा छोटे ई की मात्रा नी, क, ल, निकल। आ बड़े आ की मात्रा आ, य बड़े आ की मात्रा या, आया, दिन निकल आया। का छोटे ई की मात्रा की, स बड़े आ की मात्रा की, सा, न, किसान। किसान, किसान मीन्स फार्मर। क बड़े आ की मात्रा का, म, का, म, काम। काम मीन्स वर्क। प, र, पर। पर मीन्स ओ एन ऑन।
ना जमा छोटे ई की मात्रा नी, क, ल जमा बड़े आ की मात्रा ला, नी, क, ला, नी, क, ला, निकला। किसान काम पर निकला। चा जमा छोटे ई की मात्रा ची, ढ जमा छोटे ई की मात्रा डी, ची, ढी, य बड़े आ की मात्रा या, ची, ढी, या, चिड़िया। चिड़िया मीन्स बर्ड। आ बड़े आ की मात्रा आ, ई, आई, चिड़िया आई। त जमा छोटे ई की मात्रा ती, न, क जमा बड़े आ की मात्रा का, ती, न, का, तिनका। सूखी हुई घास बच्चों, जिसे हम स्ट्रॉ कहते हैं, ठीक है। तिनके का मतलब क्या होता है? स्ट्रॉ। ल जमा आ, ला, ई, लाई, लाई मीन्स ब्रिंग। स जमा छोटे ई की मात्रा सी, म, र, न, सिमरन। सिमरन मीन्स लड़की का नाम बच्चों, नेम ऑफ द गर्ल। भ जमा आ, भा, ग, क, र, भाग कर। ज जमा बड़े आ की मात्रा जा, भाग कर जा। सिमरन भाग कर जा। ची ढी या, ची ढी या, चिड़िया। प क ढ, पकड़, पकड़, पकड़ मीन्स कैच। चिड़िया पकड़। आ ह बड़े आ की मात्रा आ, आहा, आहा, क्या है ये? आहा। व ह वह। ता जमा वो तो, ता जमा वो तो, उ ढ उड़, उड़। ग ई गई। आहा, वह तो उड़ गई। बा ड जमा आ बड़ा, आ जमा आ आ, न जमा अन, आ नन द, आ नन द, आनंद। बच्चों, यहाँ पर छोटी सी बिंदी है जिसे हम अनुस्वार कहते हैं। अनुस्वार की ध्वनि अन होती है। समझ गए बच्चों?
अ जमा आ आ, न जमा अन, आ, नन, द, आनंद। आ जमा आ आ, य जमा आ, या आया। बड़ा आनंद आया। प्र जमा छोटे ई की मात्रा प्री। प्र जमा छोटे ई की मात्रा प्री। य जमा बड़े आ की मात्रा या, प्रिया। प्रिया प्रिया माने लड़की का नाम बच्चों नेम ऑफ़ द गर्ल चा जमा छोटे ई की मात्रा ची, ड जमा छोटे ई की मात्रा ढी, ची, ढी, य जमा बड़े आ की मात्रा या। ची, ढी, या, चिढ़िया। क जमा छोटे ई की मात्रा की, ध, रा, किधर। किधर का मतलब होता है वेर। ग, ई, गई। प्रिया, चिड़िया किधर गई? व, ह, वह, उ, स, उस। ढ जमा बड़े आ की मात्रा ढा, ल, ढाल। ढाल माने ब्रांच बच्चों, ब्रांच ऑफ़ द ट्री. वह, उस, ढाल, प, र, पर, ग, ई, गई। वह उस ढाल पर गई। बच्चों, हम एक और बार दोहराएँगे, आप सब ध्यान से सुनिएगा। दिन निकल आया, दिन निकल आया। It is morning. किरण अब जाग। Kiran wake up now. Kiran wake up now. चादर, चादर। चादर मीन्स ब्लैंकेट बच्चों, चादर। तकिया, तकिया मीन्स पिल्लो। रख, रख मीन्स कीप। चादर, तकिया, रख। Keep the blanket and the pillow. ख, टी, या, खटिया उठा। खटिया मीन्स कॉट बच्चों, ठीक है, खटिया उठा। Pick up the cot, pick up the cot. मालिश कर, मालिश कर। टेक अ मसाज। मालिश कर का मतलब क्या होता है बच्चों? टेक अ मसाज। फिर नहा।
Then bath. फिर नहा का मतलब होता है then bath. मालिश कर फिर नहा। Take a massage then bath. Take a massage then bath. Nitin, Jatin, Kishan व बिशन आ गए। Nitin, Jatin, Kishan and Bishan have come. Nitin, Jatin, Kishan and Bishan have come. Nitin sitar लाया। नितिन सितार लाया। नितिन ब्रॉट द सितार। बच्चों, जैसे मैंने आपको बताया था, यह इंडियन म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट है बच्चों, इसका कोई अंग्रेजी नाम नहीं है, इसीलिए अंग्रेजी में भी इसको सितार ही कहते हैं। समझ गए बच्चों, यह क्या है? यह है म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट, जिसे हम अंग्रेजी में इंडियन म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट कहते हैं। यह क्या है? यह सितार है। नितिन सितार लाया। Nitin brought the sitar. Kishan guitar लाया। किशन ब्रॉट गिटार। सब, सब means all, A L L all. समझ गए बच्चों? सब मिलकर, मिलकर मीन्स टुगेदर, सब मिलकर भजन, भजन मीन्स हिम बच्चों, ठीक है। हिम को हम क्या कहते हैं? प्रेयर और प्रार्थना। सब मिलकर भजन गा, सब मिलकर भजन गा। Sing a hymn together, sing a hymn together. तब, तब का मतलब होता है then, T H E N then. तब फिर खाना खा, तब फिर खाना खा। Then eat the food, then eat the food. Nitin अब किताब ला, नितिन अब किताब ला। Nitin bring the book now, Nitin bring the book now. कविता पढ़, कविता पढ़। कविता का मतलब होता है पोएट्री बच्चों, पढ़ का मतलब होता है रीड। कविता पढ़, रीड द पोएट्री।
दिन दिन माने डे बच्चों, दिन निकल आया। It is morning. किसान किसान मीन्स फार्मर। किसान काम काम माने वर्क। किसान काम पर पर मीन्स ऑन। किसान काम पर निकला, किसान काम पर निकला। The farmer went to work. The farmer went to work. चिड़िया चिड़िया मीन्स बर्ड। चिड़िया आई, चिड़िया आई। The bird came, the bird came. तिनका तिनका इसका मतलब होता है स्ट्रॉ बच्चों, जिसे हम सूखी घास कहते हैं। घास का मतलब क्या होता है? Grass, dry grass. Dry grass को क्या कहते हैं? स्ट्रॉ। हिंदी में क्या कहते हैं? तिनका। समझ गए? तिनका लाई, तिनका लाई। ब्रॉड स्ट्रॉ, तिनका लाई, ब्रॉड स्ट्रॉ। चिड़िया आई, तिनका लाई। The bird came, brought straw. The bird came, brought straw. Simran भाग कर जा, सिमरन भाग कर जा। Simran run away, Simran run away. चिड़िया पकड़, चिड़िया पकड़। Catch the bird, catch the bird. Simran run away and catch the bird. आहा वह तो उड़ गई, आहा वह तो उड़ गई। आहा it is flew away. बड़ा आनंद आया, बड़ा आनंद आया। There was great joy, there was great joy. बड़ा आनंद आया। There was great joy. Priya चिड़िया किधर गई, प्रिया चिड़िया किधर गई।
Priya, where did the bird go? Priya, where did the bird go? वह उस ढाल पर गई। वह उस ढाल पर गई। It went to the branch. It went to the branch. अब आगे Dear class, now we will continue rest part of the lesson. Please listen carefully. य ह यह छ वा जमा छोटी ई छवि क जमा बड़ा आ का यह छवि का न जमा छोटी ई नी व जमा बड़ा आ वा नी वा सा निवास थ जमा बड़ा आ था था यह छवि का निवास था। श न जमा छोटी ई शनि व जमा बड़ा आ वा श नी वा र शनिवार क जमा बड़ा आ का द जमा छोटी ई दी न दिन थ जमा बड़ा आ था शनिवार का दिन था। ड जमा बड़ा आ ड क जमा छोटी ई की डा की य जमा बड़ा आ या डा की या डा की या डाकिया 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 मीन्स पोस्टमैन। देखिए चित्र में यहाँ डाकिए का चित्र है, आपने देखा ना। डाकिया स जमा बड़ा आ सा ई क जमा छोटी ई की सा ई की ल सा ई की ल cycle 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 means bicycle. पर पर अ जमा आ आ य जमा आ या आया। टा जमा छोटी ई टी क टा टिकट ल ग जमा बड़ा आ लगा टिकट लगा ला जमा छोटी ई ली प जमा बड़ा आ फा प जमा बड़ा आ फा ली फा फा।
लिफाफा मीन्स एनवेलप। ल जमा आ ला, य जमा आ या, लाया। टिकट लगा, लिफाफा लाया। लिफाफा इसका मतलब क्या होता है बच्चों? एनवेलप। का जमा ई की, स का जमा आ का, की स का, की स का, किसका, इसका मतलब है W H O S E whose. हम कहते हैं ना हुज दिस लेटर. क जमा ई की स का, किसका, पत्र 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 मीन्स लेटर। अ जमा आ आ, य जमा आ या, आया। किसका पत्र आया। आ मा जमा छोटी ई मी अमी ता, अमित अमित। ल जमा छोटी ई ली, फ जमा बड़ा आ फा, फ जमा बड़ा आ फा, लिफाफा। द जमा छोटी ई दी, ख जमा बड़ा आ खा, दिखा दिखा। अमित लिफाफा दिखा, दिखा मीन्स शो। ठीक है बच्चों, दिखा इसका मतलब क्या होता है? Show, S H O W show. हम कहते हैं ना शो मी द लेटर. पत्र पत्र आ, व जमा छोटी ई अवी, ना जमा बड़ा आ ना, अ वी ना श, अ वी ना श, अविनाश अविनाश। क जमा आ का, थ जमा आ था। पत्र अविनाश का था। पत्र पत्र पर पर। ह मा जमा बड़ा आ हमा, रा जमा बड़ा आ रा, ह मा रा, ह मा रा, हमारा हमारा। हमारा मीन्स अवर बच्चों, वो यू आर अवर। प त जमा आ पता, प त जमा आ ता, पता। पता मीन्स एड्रेस।
ला जमा छोटी ई ली, क जमा बड़ा आ खा ली खा ली खा। लिखा मीन्स रिटर्न बच्चों W R I T T E N written. थ जमा आ था। पत्र पर हमारा पता लिखा था। पत्र पर हमारा पता लिखा था। Shall we revise once again? यह छवि का निवास था। It was the abode of the image. It was the abode of the image. शनिवार का दिन था। It was Saturday. It was Saturday. डाकिया, डाकिया मीन्स पोस्टमैन. डाकिया साइकिल, साइकिल मीन्स बाइसिकल। यहाँ पर देखिए डाकिए के हाथ साथ बाइसिकल है, देखा ना, इसी को साइकिल कहते हैं। आप सबको पता है ना। डाकिया साइकिल पर आया। डाकिया कैसे आया बच्चों? डाकिया साइकिल पर आया। The postman came on bicycle. डाकिया साइकिल पर आया। The postman came on bicycle. Ticket लगा लिफाफा लाया। डाकिया क्या लेकर आया बच्चों? टिकट लगा लिफाफा लाया। टिकट का मतलब होता है स्टैम्प बच्चों। आपने देखा है ना, लेटर के ऊपर हमेशा स्क्वायर शेप में स्टैम्प होता है, आपने देखा है ना, इसी को टिकट कहते हैं बच्चों। टिकट लगा लिफाफा लाया। Brought a stamped envelope. The postman came and bicycle brought a stamped envelope. किसका पत्र आया? किसका पत्र आया? Whose letter did you get? Whose letter did you get? Amit लिफाफा दिखा। अमित लिफाफा दिखा। Amit show the envelope. Amit show the envelope. पत्र अविनाश का था। पत्र, पत्र means letter. Avinash means name of the boy. पत्र अविनाश का था।
The letter was from Avinash. The letter was from Avinash. पत्र पर हमारा पता लिखा था। पत्र मीन्स लेटर, पर मीन्स ऑन, हमारा मीन्स आवर, पता मीन्स एड्रेस, लिखा मीन्स रिटर्न। लिखा था, पत्र पर हमारा पता लिखा था। Our address was written on the letter. Our address was written on the letter. बच्चों, पाठ को अच्छे से पढ़िएगा, ई की मात्रा को जोड़कर पढ़िएगा, उच्चारण सही तरीके से कीजिएगा। बच्चों, हमारी आज की कक्षा यहीं पे समाप्त होती है। हम अगली कक्षा में फिर से मिलेंगे एक नए पाठ के साथ। तब तक के लिए अलविदा, धन्यवाद।